मनी की बात E.T. मनी के साथ में आज आपको एक कहानी सुनाता हूँ ये कहानी है आयूश की पिछले हफ़ते अपना 27 बर्थडे मनाने वाले आयूश के जीवन में बहार आ गई है घर में एक खुबसूरत बेटी मीरा का जनब हुआ है और ऐसे में पाटी का महौल तो है लेकिन अब अचानक आयूश के मन में वही खयाल आ रहा है जो हर माबाप के मन में आता है कैसे अपनी बेटी को सबसे बहतर एजुकेशन दी जा सकती है और आने वाले समय में उसकी हर जरूरत को कैसे पूरा किया जा सकता है आयूश पैसे लगाने को तो तयार था लेकिन उसे इसमें बड़ी कनफ्यूजन है इस कनफ्यूजन के चक्कर में आज तक आयूश ये फैसला ही नहीं कर पाया कि निवेश एफडी में करें या आरडी में करें या जो रकम लगाएं वो ब्यूच्वल फंड में इंवेस्ट करें कुल मिलाकर निवेश कहां और कैसे करें इस उलजन में वो बुरी तरह फसा था इस तरह तनाव में डूबे आयूश को देखकर उसके दोस्त रोहित ने टेंशन की वज़य पूची आयूश ने निवेश ना करने और सपनों के पूरा ना होने का डर रोहित के सामने जाहिर किया रोहित ने कहा कि आज पाटी का दिन है और इस टेंशन को कल लण्च पर दूर करेंगे अगले दिन लंच ब्रेक पर रोहित और आयूश आफिस के नजदीक वाले रेस्टराउं में पहुँच गए रोहित ने बताया कि इन्वेस्मेंट करने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है पहली बात है कि हमारा गोल क्या है क्यों हम इन्वेस्मेंट कर रहे हैं रोहित ने बताया कि कुछ गोल शॉट टर्म होते हैं जैसे फॉरन टॉर पे जाना या फिर घर के लिए होम थेटर सिस्टम खरीदना ये गोल आज से एक से तीन साल में हासिल किये जाने हैं इसलिए इन्हें शॉर्ट टर्म गोल कहते हैं कुछ गोल मीडियम टर्म होते हैं जैसे घर या गाड़ी खरीदना इनको आप तीन से पाँच साल में हासिल करना चाहते हैं बच्चों की higher education या खुद की retirement planning का goal एक long term goal होता है जिनके आने में अभी 5 साल से ज्यादा का वक्त है रोहित ने समझाया कि एक बार goal तैह हो जाए तो फिर ये जानना जरूरी है कि हम कितना risk ले सकते हैं और क्या हम महंगाई को हरा सकते हैं अगर हम पैसा अपने saving bank account में रखते हैं तो हमें केवल 4% interest मिलता है अगर हम FD करते हैं तो हमें लगभग 6% interest मिलता है इस interest पर tax भी लगता है क्योंकि ये हमारी income में जुड़ जाता है और हम जिस tax lab में आते हैं उतना tax हमें भरना पड़ता है साफ बात ये है कि bank deposit में हम महंगाई को मात नहीं दे सकते और अमीर भी नहीं बन सकते क्योंकि हमारे देश में पिछले 20 साल में महंगाई की average हर साल 7% रही है तो बैंक में रखे गए पैसे बढ़ने की बजाए घट रहे हैं रोहित ने आयूश को महंगाई को हराने और पैसे कमाने के लिए mutual fund में invest करने की सलहा दी रोहित ने आयूश को बताया कि इसके जरिये वो डेट या equity दोनों में invest कर सकता है हर गोल और रिस्क के लिए अलग schemes है रोहित ने बताया कि डेट funds में short term के लिए निवेश कर सकते हैं डेट funds share market में निवेश करने का जोखिम नहीं लेते medium term के लिए debt और share market दोनों में निवेश करने वाले hybrid funds में invest कर सकते हैं और long term के लिए रोहित ने आयूश को equity fund में पैसा लगाने की सलह दी इसमें 12-15% तक return की बात सुन कर तो आयूश हैरान रह गया लेकिन रोहित ने आयूश को ये भी समझाया कि equity में risk भी है हाला कि अगर पिछले 20 साल में equity के सालाना average return को देखें तो इसमें 17% तक return दिया है रोहित ने यहां एक और बात आयूश को बताई कि ये guarantee नहीं है कि हर साल आपको एक जैसा return मिलेगा लेकिन अगर आयूश long term के लिए निवेश कर रहा है तो equity से बहतर कोई विकल्प नहीं है बस जरूरी है कि आयूश को हमेशा risk को ध्यान में रखना होगा रोहित ने आयूश को बताया कि mid cap और small cap में risk multi cap और large cap fund के मुकाबले ज्यादा होता है अब रोहित ने कहा कि अगर आयूश invest करने के लिए तयार है तो उसको ये भी पता होना चाहिए कि निवेश का फैसला होने के बाद वो et money app पर जाकर आयूश कुछ mintों में निवेश कर सकता है रोहित ने आयूश को बताया कि et money से ये भी पता चल जाएगा कि कौन सी schemes उसके लिए सही है ऐसा करने के लिए आयूश को केवल दो सवालों के जवाब देने होंगे कितने वक्त के लिए वो निवेश करना चाहता है और कितना रिस्क इस निवेश में आयूश उठा सकता है इसका जवाब app पर डालते ही et money तुरंथ उसकी जरूरत के हिसाब से शॉर्ट लिस्ट की गई स्कीम्स की जानकारी मुहया करा देगा इतना ही नहीं रोहित ने बताया कि et money पर pre-designed portfolios हैं जिन्हें smart solution भी कहा जाता है ये तीन funds की basket है जिसे पूरी महनत और research के बाद et money के experts ने design किया रोहित ने बताया कि इन solutions में आयूश को tax saving का option मिलता है अगर वो ज्यादा तेजी से रकम जोड़ना चाहता है तो high growth portfolio से जुड़े solution भी है इसी तरह आयूश को जरूरत और risk दोनों की जानकारी के हिसाब से अलग-अलग solutions यहाँ पर मिल जाएंगे इसके साथ ही ET money पर आयूश schemes खरीदने के इलावा उन्हें बेच भी सकता है यह सारा काम वो phone पर चंद मिंटों में कर सकता है और इसके लिए कोई fees या commission भी आयूश को नहीं चुकाना पड़ेगा इस बातचीत के साथ ही रोहित और आयूश लंच खतम करके बात करते करते office पहुच गए दोनों ने अपने अपने system पकड़े और रोहित दिन का बाकी काम निप्टाने पर लग गया जबकि आयूश ने सबसे पहले ET money app को डाउनलोड किया जिसे कि रोहित की सारी सलह भूलने से पहले आज ही वो निवेश की तरफ पहला कदम वड़ा सके